नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल Money Guruji पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले आईपीएल 2022 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, जो कि काफ़ी शानदार मुकाबला खेला जाने वाला है Royal Challenger Bangalore versus Sunriser Hyderabad के बीच में। फ्रेंड्स, ये जो मुकाबला खेला जाने वाला है वो होने वाला है तेईस अप्रैल को शाम को साढ़े सात बजे से ब्रेबोर्न स्टेडियम मुंबई के ग्राउंड पर यह मुकाबला खेला जाने वाला है। उससे पहले फ्रेंड्स, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो हमें टेलीग्राम पर जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। टेलीग्राम की लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। ध्यान ये रखना है, टेलीग्राम आपको सर्च करने से नहीं मिलेगा। जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। टेलीग्राम पर रोजाना चल रहे हैं लगभग एक लाख रुपए के गिव अवे। और फ्रेंड्स, आपको टेलीग्राम पर ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलेगी जैसा कि गोल्ड जीतने का मौका, दुबई जाने का मौका, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है टेलीग्राम पर, तो टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर ले Money Guruji स्पेशल फैक्ट में टीम परफॉर्मेंस के बारे में। तो अभी तक आप देखोगे आरसीबी की टीम ने इस सीजन में सात मुकाबले खेले, उसमें से पाँच मुकाबले जीते हैं, वहीं पर दो मुकाबले इन्होंने हारे। हम बात करें सनराइजर्स हैदराबाद टीम से, तो इन्होंने इस सीजन में छः मुकाबले खेले, चार मुकाबले इन्होंने जीते हैं, दो मुकाबले इन्होंने हारे। तो कहने का मतलब दोनों ही टीमें टीमें कड़ी टक्कर की हमें नजर आती है। फिर हम बात करें हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में, तो दोनों ही टीमों के बीच में अभी तक जो मुकाबले हुए हैं वो हुए हैं उन्नीस मुकाबले, उसमें से आरसीबी की टीम ने आठ मुकाबले जीते हैं, सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने ग्यारह मुकाबले अपने नाम किए। बात कर ले प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में, तो सबसे पहला नाम आता है केन विलियमसन का। जब भी खेलते हैं आरसीबी के सामने नौ मैचों में तीन सौ इक्यावन रन बनाकर आ रहे हैं, वो भी अट्ठावन की एवरेज से। तो फ्रेंड्स, आप सभी ने देखा इस सीजन में केन विलियमसन नहीं चले हैं, लेकिन आरसीबी के सामने जिस तरह की इनकी फॉर्म नजर आती है तो कहीं ना कहीं ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बना दीजिएगा। फिर बात आती है विराट कोहली की, ये भी बहुत ज़्यादा फ्लॉप चल रहे हैं इस सीजन में। उन्नीस मुकाबलों में पाँच सौ उनसत्तर रन बनाकर आ रहे हैं सनराइजर्स हैदराबाद के सामने, वो भी पैंतीस की एवरेज से। तो एक टीम ऐसी बनाइएगा जिसमें आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो, बैकअप टीम खेल रहे हो, उसमें आप इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बना दीजिएगा। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से ग्लेन मैक्सवेल के बारे में, तो भैया इन्होंने दो मैचों में निन्यानवे रन बनाए हैं, वो भी उनपचास की एवरेज से सनराइजर्स हैदराबाद के सामने। अब बात आती है हर्षल पटेल की। हर्षल पटेल जब भी खेलते हैं सनराइजर्स हैदराबाद के सामने आठ मुकाबले इन्होंने खेले हैं, सात विकेट इन्होंने निकाले। अब बात करते हैं भुवनेश्वर कुमार की। भुवनेश्वर कुमार का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है आरसीबी के सामने, पंद्रह मैचों में सोलह विकेट ये निकाल कर आ रहे हैं। अब बात करेंगे टी नटराजन की, इस सीजन में बहुत अच्छा काम करें आरसीबी के सामने, इन्होंने चार मुकाबले खेले और पांच विकेट इन्होंने निकाले हैं। अब थोड़े से रिस्की प्लेयर मैं बताऊंगा जो अगर चल गए तो आपको ग्रैंड लीग तक वोन करवा सकते हैं। उसमें नाम आएगा सबसे पहले शाहबाज अहमद का। आप देखोगे ये ऐसा छुपा रुस्तम है कि कभी ना कभी आपको टॉप रैंक पर ला ही सकता है, तो ग्रैंड लीग में जरूर आप आजमा लीजिए अगर रिस्की टीम आप बनाते हो तो। दो मैचों में अट्ठाईस रन बनाए हैं, अट्ठाईस की एवरेज से और तीन विकेट निकाल चुके हैं सनराइजर्स हैदराबाद के सामने। वहीं पर मोहम्मद सिराज को इस मैच में बहुत कम लोग लेकर चलेंगे, लेकिन सनराइजर्स हैदराबाद की टीम में के सामने इन्होंने सात मैचों में आठ विकेट निकाले। अब बात आती है पिच रिपोर्ट के बारे में, तो पिच रिपोर्ट आप देखोगे ब्रेबोर्न स्टेडियम का जब नाम आता है तो जाना जाता है पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल विकेट के लिए। बीस मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं, उसमें से दस दस मुकाबले दस मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते, दस ही मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पर रहा है वो रहा है एक सौ तिरासी का, जो कि क्लियरली दिखा रहा है आपको पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल विकेट है। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स की टीम ने बनाया इस सीजन में दो का। लोवेस्ट स्कोर बनाया वो बनाया पंजाब की टीम ने, वो बनाया 115 का। अब स्कोरिंग पैटर्न आप देख लीजिए, डेढ़ सौ से कम रन यहाँ पर एक बार बने हैं, डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में तीन बार बने हैं, लेकिन एक सौ सत्तर से एक सौ उननब्बे के बीच में नौ बार बने हैं और एक सौ नब्बे से ऊपर सात बार बने। तो गेंदबाजों के लिए इतना कोई ज़्यादा यहाँ पर है नहीं, पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल हमें विकेट यहाँ पर नजर आता है। तो फ्रेंड्स आप जब टीम बना रहे हो तो थोड़ा सा प्रेफर कीजिएगा, वो कीजिएगा बल्लेबाजों को। मैं मान के चलूंगा एक सौ सत्तर प्लस स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। क्यों मिल सकता है उसका रीज़न भी मैं आपको बताने वाला हूँ। उसका रीज़न आप देखोगे रिसेंटली यहाँ पर जो मुकाबले खेले गए उसमें जो रन बने हैं वो आप देख लीजिए, एक सौ सत्तर, एक सौ उनासी, दो सौ दस, दो सौ ग्यारह, एक सौ अस्सी, एक सौ छब्बीस, एक सौ उन्नबे, एक सौ नब्बे, सारे के सारे आपको एक सौ सत्तर ऊपर के स्कोर देखने को मिल रहे हैं। फिर दो सौ पंद्रह, एक सौ इकहत्तर, एक सौ पिचहत्तर, एक सौ छिहत्तर, एक सौ निन्यानवे, एक सौ इक्यासी, तो आप देखोगे सभी आपको एक सौ सत्तर से ऊपर के देखने को मिल रहे हैं। दो सौ सत्रह, दो सौ दस, एक सौ पंद्रह, ये थोड़ा हाई स्कोर बना है वहीं पर, लेकिन दिल्ली की टीम ने ओनली एक विकेट पर दस ओवर में एक सौ उन्नीस रन मार दिए थे। ये भी बात आपको सोचने वाली है। तो आप देखकर मान के चल सकते हैं एक सौ सत्तर प्लस स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। बात कर ले दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो आप देखोगे सबसे पहले तो आपको बता दूं टेलीग्राम की जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर सर्च करना है। सर्च करने से आपको हमारा टेलीग्राम नहीं मिलेगा। बात कर ले रॉयल चैलेंजर बेंगलोर की टीम से, तो फैफ डुप्लेसी के साथ में अनुज रावत आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर विराट कोहली है, ग्लेन मैक्सवेल, दिनेश कार्तिक। अब दिनेश कार्तिक का बल्लेबाजी अगर हम थोड़ा सा रिस्की रहता है, कभी नंबर पाँच खेलते हैं, कभी नंबर छह खेलते हैं और कभी तो नंबर सात पर ही आते हैं, तो देखने वाली बात होगी। फिर हम बात करें शाहबाज अहमद है, सुयश प्रभु देसाई, फिर आप देखेंगे यहाँ से Wanindu Hasaranga, Harshal Patel, Josh Hazlewood last match में चार विकेट लेकर गए थे, हर्षल पटेल ने लास्ट मैच में दो विकेट लिए थे, वहीं पर मोहम्मद सिराज। तो कुछ इस प्रकार रह सकती है आरसीबी की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। अगर गेंदबाजी की बात करूं तो आप देखोगे मोहम्मद सिराज ने चार ओवर में इकतीस रन देकर एक विकेट लिया था लास्ट मुकाबले में। ग्लेन मैक्सवेल ने दो ओवर में ग्यारह रन दिए थे, एक विकेट लिया था। हेजलवुड ने चार ओवर में पच्चीस रन देकर चार विकेट लिए थे। फिर हम बात करें शाहबाज अहमद की, चार ओवर में पच्चीस रन देकर कोई विकेट नहीं मिला था। हर्षल पटेल ने चार ओवर में सैंतालीस रन जरूर दिए थे, लेकिन दो विकेट अपने नाम किए। वनिंदु हसरंगा ने ओनली दो ओवर गेंदबाजी की थी, उसमें इन्होंने बीस रन दिए थे। तो ये थी आरसीबी की लास्ट मैच की गेंदबाजी। अगर सनराइजर्स हैदराबाद टीम की मैं बात करूं तो केन विलियमसन, जो कि स्टार्टिंग इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन हाँ धीरे धीरे इनकी फॉर्म आती गई, लेकिन फिर से इनकी फॉर्म जाती रही है, लेकिन इस ग्राउंड पर बहुत अच्छा खेलते हैं केन विलियमसन, इस बात को आपको ध्यान में रखकर चलना है। आ, मतलब सामने की टीम के सामने। फिर हम बात करें यहाँ से अभिषेक शर्मा बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अपनी इस सीज़न में। फिर राहुल त्रिपाठी बेहतरीन खेल रहे हैं इस सीज़न में। फिर हम बात करेंगे एडम मकरम, ये भी बहुत जोरदार खेल रहे हैं इनकी टीम में, तो बल्लेबाजी इनकी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आती है फॉर्म के आधार पर। फिर निकोलस पूरन भी इनके पास अवेलेबल है। फिर शशांक सिंह, जगदीशा सुचित। फिर हम देखेंगे यहाँ से Marco Jansen, Bhuvneshwar Kumar, T Natarajan और उमरान मलिक। हालांकि गेंदबाजी में इनकी इनके पास ज़्यादा यंगस्टर है, लेकिन यंगस्टर बहुत अच्छा काम करें, जैसा कि लास्ट मुकाबले में आप देखोगे उमरान मलिक ने चार विकेट निकाले थे। अगर लास्ट मैच की मैं गेंदबाजी की बात करूं तो आप देखोगे भुवनेश्वर कुमार ने चार ओवर में बाईस रन देकर तीन विकेट लिए थे, तो उमरान मलिक ने चार ओवर में एक मेडन किया था और अट्ठाईस रन देकर चार विकेट लिए थे। तो कहने का मतलब यह है कि भुवनेश्वर की भी गेंदबाजी अच्छी थी, लेकिन उमरान मलिक ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी।
फिर मार्को जेंसन चार ओवर पैंतीस रन देकर कोई विकेट नहीं। टी नटराजन कंसिस्टेंटली विकेट निकाल रहे हैं, देखोगे आप हर हर मैच में इन्होंने लगभग विकेट निकाले हैं। फिर हम बात करेंगे यहाँ से जगदीशा सुचित चार ओवर में अट्ठाईस रन देकर एक विकेट इन्होंने लिया है। तो चलिए फिर देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम। तो दोस्तों पहले तो मैं आप सभी को बता दूं, यहाँ पर मैं जो टीम देने वाला हूँ वो fan2play app के साथ मैं आपको देने वाला हूँ ड्रीम की टीम। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना, लेकिन हाँ ऐप पर जो मैं बताऊंगा वो बताऊंगा मैं fan2play के ऐप पर, मुझे बहुत अच्छा ऐप लगता है। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी और जो लिंक मिलती है उससे अगर आप डाउनलोड करोगे तो आपको जो बोनस मिलेगा हंड्रेड परसेंट बोनस से आप यहाँ पर खेल सकते हो और ग्रैंड लीग में आप पच्चीस परसेंट तक बोनस है यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हो। साथ साथ पहले डिपॉजिट पर ये ऐप आपको दो सौ परसेंट तक बोनस देता है, तो बहुत अच्छा ऐप है, मतलब आप दिमाग लगाकर अच्छे से फ्री में भी यहाँ पर खेल सकते हो। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। बात कर लेते हैं टीम की। तो फिलहाल मैंने यहाँ से निकोलस पूरन को विकेट कीपर सेक्शन की मैं बात करूँ तो निकोलस पूरन का ऑप्शन है, दिनेश कार्तिक का ऑप्शन है और अनुज रावत का ऑप्शन है। अनुज रावत ओपनिंग करते हैं, निकोलस पूरन लगभग नंबर पाँच पर खेलते हैं, दिनेश कार्तिक नंबर पाँच, नंबर छः और नंबर सात, मतलब इनकी बल्लेबाजी क्रम थोड़ा सा चेंज होता रहता है। तो चॉइस आपकी है, मैं जो लेकर चलूंगा वो निकोलस पूरन को लेकर चलूंगा। बात करें बल्लेबाजी सेक्शन की, तो बल्लेबाजी सेक्शन में केन विलियमसन को मैंने लिया है, फैफ डुप्लेसी को मैंने लिया है, विराट कोहली को मैंने लिया और मैंने लिया है राहुल त्रिपाठी को। आपके पास जो ऑप्शन है, अगर आप बल्लेबाजी यहाँ पर बढ़ाना चाहते हो तो एक गेंदबाज कम करके आप एडम मार्करम को अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं, बाकी नीचे के ऑप्शन सारे ही रिस्की रहने वाले। फिर हम बात करें यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन में, तो ऑलराउंडर सेक्शन में मैंने ग्लेन मैक्सवेल को लिया है क्योंकि बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी से कंट्रीब्यूट करते हैं। अभिषेक शर्मा ओपनिंग कर रहे हैं और अच्छा काम भी कर रहे हैं, आप चाहे तो ले सकते हो। फिर हम बात करें नीचे के ऑप्शन की, तो सुयश प्रभुदेसाई का ऑप्शन है, शाहबाज अहमद का ऑप्शन है, शशांक सिंह का ऑप्शन है, या फिर कोई प्लेयर खेलता है तो उसे अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। मैंने फिलहाल एक ही ऑलराउंडर लिया है, वो लिया है ग्लेन मैक्सवेल को। पांच गेंदबाज में लेकर चलूंगा तो पांच गेंदबाज में वानिंदु हसरंगा को मैंने लिया जो कि एज ए ऑलराउंडर खेलते हैं, फिर जोश हेजलवुड और हर्षल पटेल। अब आप देखोगे जब सामने की टीम की गेंदबाजी स्ट्रॉन्ग हो तो ग्राउंड कोई भी हो विकेट तो गिर सकते हैं। तो तीनों ही आरसीबी के प्लेयर, तीनों ही दिग्गज गेंदबाज, इसलिए मैंने तीनों को अपनी टीम में जगह दी है। फिर बाकी ऑप्शन आपके पास मार्को जेंसन का है, मोहम्मद सिराज का है, जगदीशा सुचित का है। फिलहाल मैंने यहाँ से आपको बता दूं, मैंने T Natarajan Sunrisers Hyderabad consistently wicket निकाल रहे हैं, इसीलिए मैंने टी नटराजन को लिया है। लेकिन हाँ, अगर आप चाहें तो यहाँ से एडम मार्करम को बल्लेबाज एक बढ़ा सकते हो। फिर मैंने यहाँ से उमरान मलिक को लिया, लास्ट में चार विकेट और इस सीजन में इन्होंने अच्छा काम भी किया है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूं तो मेरे कैप्टन रहेंगे वो रहेंगे ग्लेन मैक्सवेल, वाइस कैप्टन मेरे रहेंगे फैफ डुप्लेसी। चलिए टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा ड्रीम की टीम। उससे पहले फ्रेंड्स फिर से याद दिला दूं, fan2play app की लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। और जो हमारा टेलीग्राम है वो Money Guruji के नाम से सर्च करने से आपको नहीं मिलेगा क्योंकि काफ़ी फ्रॉड बंदे जिन्होंने पूरा टेलीग्राम मेरा कॉपी किया है, इसीलिए मैंने जो लिंक दी है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। बहुत अच्छा ऐप है, रोजाना वहाँ पर आपको फ्री में खेलने को मिल रहा है। चलिए फ्रेंड्स टीम की हम बात कर लेते हैं। तो Nicholas Pooran, Virat Kohli, Rahul Tripathi, Faf du Plessis, Kane Williamson. बल्लेबाजी मेरी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई।
अगर विकेट कीपर और यहाँ पर ऑलराउंडर को भी मिला दूँ तो बल्लेबाजी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुझे नजर आती है। फिर हम बात करें यहाँ से जोश हेजलवुड, वनिंदु हसरंगा, हर्षल पटेल तीनों ही विकेट टेकिंग गेंदबाज और उमरान मलिक और टी नटराजन। आप चेंजेस क्या कर सकते हो, टी नटराजन या उमरान मलिक की जगह आप क्रेडिट मैनेज कर पाओ तो एडम मार्करम को अपनी टीम में ले सकते हो या फिर अभिषेक शर्मा को आप लेना चाहें तो आप आपके हिसाब से किसी प्रकार का कोई भी चेंजेस कर सकते हो। चलिए अब हम बात कर लेते हैं ड्रीम टीम के बारे में। तो फ्रेंड्स मेरी जो ड्रीम की टीम है थोड़ी सी आपको अलग देखने को मिलेगी। मेरी ड्रीम टीम कुछ इस प्रकार रहने वाली है। इसमें मैंने क्या किया है, Kane Williamson, Nicholas Pooran, Faf du Plessis और राहुल त्रिपाठी को लिया है। फिर ग्लेन मैक्सवेल, एडम मकरम मेरी टीम में आ जाते हैं। फिर जोश हेजलवुड, हर्षल पटेल, वनिंदु हसरंगा, टी नटराजन और उमरान मलिक। बाकी अगर आपके पास क्रेडिट है तो आप यहाँ पर विराट कोहली को ले सकते हो, क्योंकि जो पिच है वो बल्लेबाजी के अनुकूल विकेट है। और उनकी फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन पिच के अकॉर्डिंग अगर खेल सकते हैं विराट कोहली, हालांकि बड़े खिलाड़ी है। फ्रेंड्स फाइनल अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम पर मिलेगी। टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you very much.